हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel KR exam में। दोस्तों, झारखंड के वे सभी छात्र छात्राएं जो कि 2022 में मैट्रिक और इंटर के फाइनल परीक्षा देने वाले हैं, उन सभी छात्र छात्राओं के लिए एक बड़ी अपडेट निकल कर आया है। जी हां दोस्तों, झारखंड के जो शिक्षा मंत्री है जगरनाथ महतो जी, उन्होंने ऐलान किया है कि आपका जो परीक्षा होगा वो कैसे होगा और कब लिया जाएगा। ठीक है, तो आप लोग पूरा वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और इससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में बेल आइकन की घंटी है उसको भी दबा लीजिए ताकि आपको JAC Board से रिलेटेड पल पल का सही अपडेट मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने इस समय आज के हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर को ऑन कर रखा हूं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या बताया जा रहा है। देखिए यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि 4 फरवरी से बच्चे आएंगे स्कूल, परीक्षाएं ऑफलाइन होगी, मंत्री जी का ये कहना है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अब इसको पूरा डिटेल में। देखिए यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि राज्य के सरकारी स्कूल जो है वो बच्चों के लिए 4 फरवरी से खुल जाएंगे। इसकी जानकारी आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ। ठीक है, उसके बाद आगे बोल रहा है कि स्कूलों का संचालन जो है वो पूरी अवधि तक 6 घंटे के लिए होगा और परीक्षाएं भी जो है वो ऑफलाइन होगी। ठीक है, तो आपका जो परीक्षा होगा दोस्तों वो ऑफलाइन परीक्षा लिया जाएगा। और कैसे परीक्षा लिया जाएगा आप लोग पूरा वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा तभी आपको पता चलेगा। ठीक है, क्योंकि लास्ट में ही बताया गया है। चलिए देखते हैं आगे क्या बताया जा रहा है। देखिए आगे यहाँ पर बोल रहा है कि परीक्षाएं भी ऑफलाइन होगी। यह जानकारी जो है, यह जानकारी बुधवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने दी। और इसके साथ ही स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने स्कूल खोलने को लेकर SOP भी जारी कर दिया है। ठीक है, उसके बाद देखिए आगे बोल रहा है कि शिक्षा मंत्री ने कहा कि रांची, पूर्वी सिंहभूम, ठीक है, उसके बाद चतरा, बोकारो, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, ठीक है, और देवघर में नौवीं और उससे ऊपर के क्लास के बच्चे के जो है बच्चों को स्कूल आ सकेंगे। और वहीं बाकी जिलों में पहली से 12वीं तक के बच्चे जो है वो स्कूल आकर पढ़ाई कर सकते हैं। उसके बाद आगे बोल रहे हैं कि 3 फरवरी तक स्कूल में जो है साफ सफाई और सैनिटाइजर की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी और बच्चों के लिए जो है स्कूलों में ऑफलाइन पढ़ाई के साथ साथ ऑनलाइन कक्षाएं भी जारी रहेगी। ठीक है, उसके बाद बोल रहा है कि बच्चे जो है अभिभावकों द्वारा लिखित सहमति पत्र लेने के बाद ही स्कूल आएंगे और शिक्षकों और बच्चों को लिए जो है मास्क अनिवार्य होगा। और उन्होंने कहा कि मैट्रिक और इंटर समेत जो है अन्य परीक्षाएं, जितने भी परीक्षाएं होने वाली है JAC Board की तरफ से, वो सभी परीक्षाएं ऑफलाइन होगी और इसमें जो है देरी नहीं होगी। ठीक है, इसमें आपका देरी नहीं होगा। इसके बारे में आपको मैं दूसरा न्यूज़पेपर में अभी तुरंत बता रहा हूँ, आप लोग पूरा देखिएगा। देखिए आगे बोल रहा है कि परीक्षा को लेकर परीक्षा को लेकर तारीख की घोषणा होगी, ठीक है। चलिए देखते हैं, मैं आपको दूसरा न्यूज़पेपर में लेकर चलता हूँ। ये रहा दोस्तों, मैंने आज के दैनिक जागरण के न्यूज़पेपर को ऑन कर रखा हूं। देखिए अब इसमें क्या बताया गया है। देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट के सहित सभी परीक्षाएं होगी ऑफलाइन जगन्नाथ, ठीक है। आगे देखिए, आगे बोल रहा है कि शिक्षा मंत्री ने कहा कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट सभी सहित जो है सभी परीक्षाएं ऑफलाइन होगी। और साथ ही के बाद देखिए आगे बोल रहा है कि परीक्षा का जो समय है, यहाँ पर बोल रहा है परीक्षा आपका समय पर होगा ताकि सत्र का समय जो है वो पूरा हो सके, ठीक है। और इधर विभाग जो है मैट्रिक और इंटर की जो परीक्षा है वो मार्च माह में लेने की तैयारी कर रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपका जो परीक्षा होगा वो मार्च महीने में लिया जाएगा। और कैसे परीक्षा लिया जाएगा, देखिए आपको सबसे पहले आपको कुछ दिन पहले, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि कुछ दिन पहले आपका मॉडल पेपर जारी किया गया था जिसमें आपका ऑब्जेक्टिव टाइप के आपके प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। तो उसी तरह का आपका एक पेपर होगा, ठीक है। उसी तरह का आपका एक पेपर होगा, मतलब एक ही पेपर में आपका सबसे पहले ऑब्जेक्टिव टाइप का आपका प्रश्न रहेंगे, उसके बाद आपका जो लिखित प्रश्न होते हैं, मतलब लॉन्ग टाइप का आपका जो प्रश्न होते हैं उस तरह का। तो आपको जो तैयारी करना है वो आपको अच्छे से ही तैयारी करना है, नहीं तो आप लिख नहीं पाएंगे, ठीक है। आप यदि टिक मारने के फेरा में रहेंगे तो मात्र आप 10 ही क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, बाकी क्वेश्चन आप छोड़ देंगे, ठीक है। तो इस तरह का आपका हाल होने वाला है। इसलिए यदि आपको तैयारी करना है तो आप अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि आपका जो परीक्षा होगा वो पहले जिस तरह होता था उस तरह आपका परीक्षा होने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़े रहिए ताकि आपको JAC Board से रिलेटेड पल पल का सही अपडेट मिलते रहे।